तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने youtube channel uttrani classes में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि इम्प्रॉपर इंटीग्रल हम स्टार्ट कर चुके हैं, जो कि आपका Real Analysis का फोर्थ यूनिट में है, है ना। पहले रीमान इंटीग्रल दिया गया है, उसके बाद आधे यूनिट में इम्प्रॉपर इंटीग्रल दिया गया है। तो पहला पार्ट हम कवर कर चुके थे। अच्छा, हमने पहले पार्ट में क्या पढ़ा? हमने पढ़ा कि इम्प्रॉपर इंटीग्रल होता क्या है, improper integral of first kind, second kind, third kind क्या होता है और इसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं, कैसे हम समझते हैं कि ये फर्स्ट काइंड सेकंड काइंड है और अगर इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी हो तो वो हम कैसे समझेंगे, ये सब चीज़ों को हमने जाना था। ठीक है, तो आज, आज हमारा सेकंड लेक्चर है। आज हम convergence of improper integral पे डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा, ये क्या है, मतलब इम्प्रॉपर इंटीग्रल कब कन्वर्जेंट होता है, कब डाइवर्जेंट होता है, इस पे हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, जैसा कि आप सभी ने फर्स्ट ईयर में सीक्वेंस एंड सीरीज पढ़ा होगा, तो सीक्वेंस में आपने पढ़ा होगा convergent sequence, divergent sequence, oscillatory sequence. यहाँ पे ऑसिलेटरी का थोड़ा कम यूज है, यहाँ ये कह लो कि उस पर क्वेश्चन बेस्ड नहीं आते हैं। ठीक है, कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट दो चीज़ का यूज है। अच्छा, कोई सीक्वेंस कन्वर्जेंट कब होता था? कन्वर्जेंट तब होता था कि अगर n tends to infinity S n इसकी वैल्यू कोई फाइनाइट नहीं या फिक्स क्वांटिटी आ जाए, ठीक है, तब वो कन्वर-, सीक्वेंस कन्वर्जेंट सीक्वेंस होता था। इसी तरह यहाँ पे क्या होगा, जब हम इम्प्रॉपर इंटीग्रल लेंगे तो उसको कैसे भी सॉल्व करें, अगर कई टाइप के टेस्ट वहाँ पे भी अप्लाई करके हम कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट की बात करते थे, यहाँ पे भी धीमे धीमे कई टाइप के टेस्ट अप्लाई करेंगे। अच्छा, एक चीज़ है कि नाम से आप कंफ्यूज मत होना, वहाँ पे भी आपको कंपैरिजन टेस्ट है ना और काफ़ी टाइप के टेस्ट दिखते थे, तो कुछ नाम यहाँ पे भी सेम है, वो वाला नहीं है। वहाँ पे सीरीज के लिए अप्लाई होता, अरे सॉरी, वहाँ पे सीक्वेंस के लिए अप्लाई होता था और यहाँ पे सीरीज के लिए अप्लाई होगा। ठीक है, वहाँ पे सीक्वेंस और सीरीज के, सीरीज के लिए भी कई इनफाइनाइट सीरीज के लिए जैसे हम कई टेस्ट अप्लाई करते थे, तो यहाँ पे सब वही चीज़ है, इम्प्रॉपर इंटीग्रल पे अप्लाई होगा। ठीक है, तो कोई इंटीग्रल है, अगर उसकी वैल्यू हम कैसे भी करके, चाहे कोई टेस्ट लगा के चाहे बिना टेस्ट लगाए कैसे भी अगर फाइंड आउट करें, ठीक है, अगर वो फाइनाइट फिक्स्ड, फिक्स क्वांटिटी आ जाती है तब वो इम्प्रॉपर इंटीग्रल क्या होगा, कन्वर्जेंट होगा। ठीक है, अच्छा, डाइवर्जेंट कब होगा भाई? जब वहाँ पे डाइवर्जेंट कैसे होता था सीक्वेंस में कि इन्फिनिटी, चाहे वो प्लस इन्फिनिटी आए चाहे माइनस इन्फिनिटी आती थी तो वो डाइवर्जेंट हो जाता था। तो यहाँ पे भी वही काम होगा, यहाँ पे किसी इम्प्रॉपर इंटीग्रल को आप सॉल्व करो और उसकी वैल्यू प्लस माइनस इन्फिनिटी टाइप किया है, तब वो क्या हो जाएगा, तब वो डाइवर्जेंट हो जाएगा, ठीक है। तो कन्वर्जेंस में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। अ, अभी बुक की पूरी लैंग्वेज लिख के उस पर मैं डिस्कस कर दूंगा, ये तो ऊपर ऊपर से मैंने समझा दिया, और इसके बाद, अ, इस पर हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे आज। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए मैंने क्या बताया कि अगर इम्प्रॉपर इंटीग्रल है सॉल्व कर रहे हैं तो फाइनाइट फिक्स्ड क्वांटिटी पे जाता है तो कन्वर्जेंट होगा, सॉल्व कर रहे हैं इनफाइनाइट क्वांटिटी पे जाता है मतलब इनफाइनाइट पे जाता है तो डाइवर्जेंट होगा, ठीक है। अच्छा, अब, अ, एक प्रॉब्लम और है हम लोग के साथ कि अब उसमें फर्स्ट काइंड आएगा, सेकंड काइंड आएगा, थर्ड काइंड आएगा। अच्छा, तो तीनों का अलग-अलग देखेंगे तो हाँ, तीनों पे अलग-अलग टाइप से डिस्कस किया जाएगा। फिलहाल यहाँ पे मैंने जो लिया है ये मैं नहीं बताऊंगा, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है। या पता नहीं है तो फर्स्ट वीडियो देखिए, वहाँ पे फर्स्ट काइंड, सेकंड काइंड, तीन, थर्ड काइंड, तीनों को मैंने, अ, एकदम अच्छे से एक्सप्लेन किया है, बहुत अच्छे से, बहुत डीपली एक्सप्लेन किया गया है वहाँ पे, ठीक है। तो ये आप मुझे देख के बताना, ठीक है, कि ये फर्स्ट काइंड है कि सेकंड काइंड है कि थर्ड काइंड है, ठीक है, है ना। अब हम यहाँ पे क्या बात करने वाले हैं, इसके कन्वर्जेंस की, ठीक है। तो, आ, पहले इसको पढ़ दूँ फिर इसको समझा दूँ, है ना। वही चीज़ है जो मैंने समझाई, केवल उसको मैंने बुक की लैंग्वेज में लिख दिया है। अच्छा, आपको अगर नोट करना हो तो पहले आप स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। आई थिंक आप, आप ले लोगे, मैं हट गया, ठीक है। आ, ले लेना या आ, लिख लेना इसको अच्छे से, ठीक है। हाँ, अलग-अलग बुक में जैसे आप पढ़ोगे तो काफ़ी अलग-अलग थोड़ी लैंग्वेज दिखेगी। जैसे मैंने यहाँ पे जो लैंग्वेज लिखी है, ज़रूरी नहीं है कि अगर किसी बुक से आप पढ़ रहे हो तो वहाँ पे सेम लैंग्वेज मिले। मीनिंग समझना, मीनिंग एक होती है, ठीक है। लैंग्वेज Real Analysis है, कहीं कोई किस तरीके से यूज करता है, कहीं कोई किस तरीके से। जैसे लिमिट, लिमिट की डेफिनेशन है ना, आ, कोई एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन से निकाले, चाहे limit n tends to infinity करके, आ, limit x tends to a f x is equal to f a कोई लिख देता है, या इसी को कोई mod of f x minus f a is less than epsilon whenever mod of x minus a is less than delta ये लिख दे। मीनिंग सेम है, ठीक है, दोनों का मतलब एक है, मीनिंग सेम है, ठीक है, लिखने का तरीका अलग अलग है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे भी अप्लाई हुए, जो मैंने लिखा है हो सकता है कहीं और किसी लैंग्वेज में लिखा हो, ठीक है ना, तो ये गलत है ना तो वो गलत है, ठीक है, भावना सेम है, ठीक है, मीनिंग पे जाइए, मीनिंग सेम है, लिखने का तरीका अलग अलग है, ठीक है। देखिए हाँ, क्या लिखा है मैंने, अच्छा तीन केस बनेंगे, ठीक है। एक जब ये इन्फिनिटी हो जाए ऊपर का मेंबर, जब यहाँ पे लोअर लिमिट इन्फिनिटी हो जाए, जब अपर हो जाए, और जब लोअर अपर दोनों इन्फिनिटी हो जाए। अच्छा, ये फर्स्ट काइंड होता था, मैं ही बता दे रहा हूँ, ठीक है। फर्स्ट काइंड में होता क्या था, या तो अपर लिमिट इन्फिनिटी हो जाती थी, या तो लोअर, या तो दोनों, ठीक है।
देखिए क्या लिखा है, we define integral over a to infinity f x d x, ठीक है, इज इक्वल टू, अच्छा फर्स्ट काइंड में मैंने आपको बताया था ना कि जैसे इन्फिनिटी है तो इस इन्फिनिटी को यहाँ पे लिख के लिमिट एक्सटेंड्स टू इन्फिनिटी कर दो, या कोई भी मेंबर वहाँ पे लिख करके उसको आप कर सकते हो। यहाँ पे मैंने क्या किया है, यहाँ पे मैंने, वहाँ पे मैं क्या लेके चलता था, पी लेके चलता था, ए लेके चलता था, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसको अपसाइलन के फॉर्म में लिख दिया है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपसाइलन भी ग्रेटर देन, अ, जीरो क्वांटिटी होती है, very small greater than zero, तो आप उसको भी लेके चल सकते हो, ठीक है। अच्छा आप ये लिखो चाहे ये लिखो, बात एक ही है, ठीक है। यहाँ पे वन अपॉन जीरो इन्फिनिटी, ठीक है, यहाँ पे भी आ गया। अच्छा अगर इसकी वैल्यू ए आ जाए, ठीक है, कब, where f x is bounded, जब एफ एक्स बाउंडेड हो, अगर बाउंडेड नहीं होगा, अगर ये अनबाउंडेड होगा और इन्फिनिटी भी है, तब ये थर्ड, अ, काइंड का डेफिनेशन हो जाएगा, ये थर्ड काइंड में चला जाएगा, क्योंकि अभी हम फर्स्ट काइंड की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट काइंड में ये इन्फिनिटी और ये बाउंडेड होना चाहिए, ठीक है, या तो ये इन्फिनिटी ये बाउंडेड, या तो दोनों इन्फिनिटी, ठीक है, ये बाउंडेड लेकिन होगा। अच्छा बाउंडेड हो तभी ये प्रॉपर्टी, अ, अप्लाई होगी, ठीक है, बाउंडेड हो और इसकी वैल्यू ए आ जाए। अब ए का मतलब है कि कोई फाइनाइट क्वांटिटी है, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया है, ठीक है। अगर ये ए कोई फाइनाइट क्वांटिटी हो जाए तब ये कन्वर्जेंट होगा, और अगर यही ए इनफाइनाइट क्वांटिटी हो जाए तब ये डाइवर्जेंट होगा। एक बार पढ़ ले रहा हूँ, the integral, uh, integral over a to infinity f x d x is convergent if a is finite, ठीक है, अगर ए को हम फाइनाइट कर दें तो ये कन्वर्जेंट हो जाएगा, and divergent if a is equal to plus infinity और माइनस इन्फिनिटी, ठीक है। अगर ए की वैल्यू इन्फिनिटी हो जाए तब वो क्या हो जाएगा, डाइवर्जेंट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा अब इसको समझा दीजिए, देखिए we define integral over minus infinity to b, ठीक है भाई, या तो ये इन्फिनिटी या तो ये इन्फिनिटी या तो दोनों इन्फिनिटी। तो एक बार मैंने ये वाला इन्फिनिटी का केस ले लिया, एक बार नीचे इन्फिनिटी लिख करके बात कर ले रहे हैं, एक बार दोनों में इन्फिनिटी लिख के बात कर लेंगे, ठीक है। Minus infinity to b f x d x is equal to, अब इसको इस तरह हम चेंज कर सकते हैं ना, ठीक है, कर दिया मैंने। अगर इसकी वैल्यू बी आ जाए, ठीक है, अब फिर ये बी क्या होगा उस पर डिपेंड करेगा। अब अगर यही बी कोई फाइनाइट नंबर हो जाए तो ये कन्वर्जेंट हो जाएगा, ठीक है, और डाइवर्जेंट के लिए इसी बी को प्लस या माइनस इन्फिनिटी में से कुछ होना होगा, ठीक है। अब इसके थर्ड वाले केस पे डिस्कस करें। देखिए थर्ड टाइप, आ, इसमें क्या होगा, इसमें ये दोनों इन्फिनिटी होंगे, ठीक है, integral over minus infinity plus infinity f x d x. इसको इस तरह ब्रेक कर सकते हैं अगर ये इन, आ, क्योंकि देखिए ये तो पूरा रियल लाइन आ गया ना, minus infinity to plus infinity, उसके बीच का कोई भी मेंबर लेकर के जिस पे ये बाउंडेड फॉर्म करता हो, जिस पे अनबाउंडेड फॉर्म करता हो वो नहीं लेना है, ठीक है, जिस पे बाउंडेड फॉर्म करता हो वही लेना है, ठीक है। उसको लेके हमने ब्रेक कर दिया।
ठीक है, अब ब्रेक करने के बाद देखेंगे कि अब इसको तो इसको और इसको फर्स्ट और सेकंड वाला वो केस है जो मैंने लिखा था, ठीक है, उससे ब्रेक कर लेंगे, ठीक है, लिमिट विमिट लगा के, है ना, इन दोनों को। तो अगर ये दोनों कन्वर्जेंट आते हैं, ये दोनों कन्वर्जेंट आने का मतलब कि अगर हम इसको सॉल्व करें ये भी फाइनाइट कोई फिक्स्ड क्वांटिटी आए, और इसको सॉल्व करें ये भी कोई फाइनाइट फिक्स क्वांटिटी आए, अगर दोनों कन्वर्जेंट आते हैं तब ये जो इंटीग्रल है कन्वर्जेंट होगा। अगर दोनों डाइवर्जेंट आते हैं तो डाइवर्जेंट होगा, और अगर एक भी डाइवर्जेंट आ गया, जैसे एक कन्वर्जेंट एक डाइवर्जेंट आ गया, उस केस में भी डाइवर्जेंट होगा। ठीक है, बात समझ में आई। अब वही मैंने यहाँ पे लिख दिया है, the integral minus infinity plus infinity f x d x is convergent if both integrals on R H S of first are convergent. मतलब अगर दोनों कन्वर्जेंट होंगे तो ही ये इंटीग्रल कन्वर्जेंट होगा। ठीक है भाई, इसका भी कोई फिक्स क्वांटिटी, इसका भी फिक्स क्वांटिटी ऐड किए, कोई फाइनाइट फिक्स क्वांटिटी हो गई तो ऑब्वियस से कन्वर्जेंट होगा। अच्छा, डाइवर्जेंट में क्या हो रहा है कि अगर मान लीजिए ये कन्वर्जेंट आ गया, ये डाइवर्जेंट आ गया, ये फाइनाइट फिक्स क्वांटिटी, ये इन्फिनिटी, दोनों को ऐड कर दिए इन्फिनिटी हो गया। भाई टोटल सम हमको देखना है ना, टोटल सम तो इन्फिनिटी हो गया, और इन्फिनिटी आने पे वो होता क्या था, डाइवर्जेंट होता था, डाइवर्जेंट हो गया। उसी तरह अगर दोनों इन्फिनिटी आ गया तो ऑब्वियस है तब तो वो डाइवर्जेंट होगा ही होगा। वही मैंने लिख दिया है, if one of this is divergent then integral over minus infinity to plus infinity f x d x is divergent. अगर कोई एक भी डाइवर्जेंट हो जाए तो ये इंटीग्रल डाइवर्जेंट हो जाएगा। ठीक है, अब इसी फर्स्ट कॉइन, फर्स्ट काइंड पे तीन चार आ, कुछ क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं ताकि इसके कॉन्सेप्ट को हम, भाई ये तो थ्योरी थी, अब इसी थ्योरी को अप्लाई करना भी तो सीखने आना चाहिए। ठीक है, अप्लाई करके क्वेश्चन को सॉल्व करना वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, एग्जाम में तो क्वेश्चन भी पूछेगा थ्योरी के साथ साथ। ठीक है, तो चलिए थोड़ा क्वेश्चन सॉल्व करके इसको और अच्छे तरीके से सीखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, test the convergence of integral of one to infinity d x upon में x to power three by two. ठीक है, अब ठीक है, ये फर्स्ट काइंड वाला था, इसको हम सॉल्व कैसे करते थे, जब वहाँ पे मैंने फर्स्ट काइंड आपको बताया था और अभी भी मैंने बताया कि अगर कोई इस टाइप का हो, ए यहाँ इन्फिनिटी, यहाँ एफ एक्स, यहाँ डी एक्स, ठीक है, तो सिंपली आ, किसी भी तरह से, या तो आप एप्सिलॉन लेके करो, एप्सिलॉन लेके, एक्स लेके करो, एक्स लेके, या कुछ भी वर्ड ले लो। तो भाई <clears throat> यहाँ पे देखिए, मुझे पी से प्यार है, मैं पी लूँगा, ठीक है, ये ए हो गया, ये एफ एक्स डी एक्स हो गया, ठीक है, बात वही है। अब बस यहाँ पे इन्फिनिटी जगह मैंने पी लगा दिया और पी को इन्फिनिटी के साइड टेंड कर दिया, ठीक है, ए से भी प्यार है, ए यहाँ पहले से दिया था इसीलिए मैंने नहीं लिया, ठीक है। तो अब इसकी वैल्यू आप निकालो, फिर जो भी आए उसमें पी को इन्फिनिटी पे टेंड करा दो, ठीक है। अब यही काम करके इसको हमें सॉल्व करना है और देखना है अगर इसकी कोई क्वांटिटी फाइनाइट और फिक्स क्वांटिटी आ जाए देन ये कन्वर्जेंट हो जाएगा, अगर इनफाइनाइट आ जाए तब ये डाइवर्जेंट हो जाएगा, ठीक है।
देखिए पहले ये लिख दे रहे हैं one to infinity d x upon में x to the power three by two. अच्छा भैया इंटीग्रल आना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे तो छोटा सा दे दिया है। कभी कभी क्या करता है कि थोड़ा फंसाने के लिए आ, पेपर में आपके लॉन्ग में ये क्वेश्चन दे देगा और इंटीग्रल थोड़ा टफ दे देगा, क्योंकि इंटीग्रल और लिमिट का ही काम है, तो इन दोनों का कॉन्सेप्ट आपका बेटर होना चाहिए। अच्छा अगर इंटीग्रल आपका कॉन्सेप्ट थोड़ा है ना, थोड़ा आप भूल गए हो या कहीं प्रॉब्लम होती है तो वीडियो आपको मिल जाएगा चैनल पे, ठीक है। सब्सक्राइब कर लीजिए, playlist जाके चेक करिए, इंटीग्रल्स के नाम से वीडियो है पूरे, है ना, पूरा इंटीग्रल उसमें पढ़ाया गया है, उसको देखिए, कॉन्सेप्ट आपका बेटर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिमिट x, x तो पहले से दिया है तो हम p ले लेते हैं, ठीक है। P से थोड़ा लगाव हो गया है हमको, वन p ये डी एक्स अपॉन में x to the power three by two, ठीक है, ये हो गया। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम, अच्छा लिमिट भी तो लिखनी है, लिमिट नहीं लिखेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा काम। Limit p tends to infinity, अच्छा देखते रहिएगा, ठीक है, ये नहीं कि मैं सॉल्व कर रहा हूँ आप, ठीक है, गड़बड़ा जाओ उसी में, देखते रहना भाई, ठीक है। तो ये वन, ये p, ये x to the power minus three by two d x, इसी तरह करते थे ना एक्स पावर एन वाले का, x power n plus one upon n plus one, तो एक्स पावर एन के फॉर्म में लाना पड़ेगा, इसको ऊपर ले जाना पड़ेगा, ले आ गए। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख दें limit p tends to infinity, इसको हम वन, ये p, देखिए एक एक स्टेप हम कर दे रहे हैं, अच्छा ये हटा दें, इंटीग्रल कर दें, ठीक है। तो ये हो जाएगा x to the power minus three by two plus one upon में minus three by two plus one. अच्छा क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, है ना, थोड़ा अगर छोटा लगता हो तो, क्योंकि डेफिनेट है, ठीक है। तो यहाँ पे लिमिट लगाए मतलब डेफिनेट है, तो इंटीग्रल इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट उसमें नहीं ऐड करते हैं, ठीक है। अब ये नहीं कि प्लस सी मार के उसी में सॉल्व करो, ठीक है, वो मत करना आप, ठीक है। तो अब ये क्या हो जाएगा, एक्स पावर ये minus one by two upon में माइनस वन बाई टू, और यहाँ पे पी, यहाँ वन। पहले इसको पुट करते हैं फिर इसको कर दे रहे हैं, limit p tends to infinity. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये तो माइनस टू आ गया, ठीक है, इस माइनस टू को यहाँ लेते हैं, यहाँ पे हम कर देते हैं, तो ये p to the power minus one by two, ठीक है, और माइनस वन, ठीक है, ये हो गया। ब्रैकेट ओपन करें, limit p tends to infinity, ये minus two p to the power minus one by two, ठीक है, और यहाँ पे आपका हो जाएगा प्लस टू, ठीक है। अब अच्छा p को इन्फिनिटी की तरफ टेंड कराना है तो ये इन्फिनिटी और ये प्लस टू। अच्छा यहाँ पे तो लिमिट को अप्लाई कर दें तो यहाँ पे तो p वाला टर्म है ही नहीं, है ना, तो इसका आंसर ये टू आ जाएगा और ये इन्फिनिटी बना देगा, ये हो जाएगा आपका limit p tends to infinity minus two. अच्छा एक इन्फिनिटी बनाएगा, ये जीरो बना देगा, ये अंडर रूट पी हो गया और ये प्लस टू। तो जब आप अप्लाई करोगे, ठीक है, तो यहाँ माइनस टू अपॉन में इन्फिनिटी और ये प्लस टू हो जाएगा, तो ये जीरो प्लस टू, ये आपका टू आंसर आ गया। देखिए यहाँ प्लस टू आ गया, मतलब फाइनाइट और फिक्स क्वांटिटी, मतलब क्या है, मतलब ये जो इंटीग्रल दिया गया है ये इंटीग्रल कन्वर्जेंट है, ठीक है। अच्छा नहीं समझ में आ तो एक बार फिर रिवाइज कर दे रहा हूँ। देखिए ये इंटी कॉन्सेप्ट क्या है कि जब भी कोई इम्प्रॉपर इंटीग्रल दिया रहे तो हम अननोन चीज़ को नोन में कन्वर्ट करते हैं ना, तो उसको प्रॉपर में कन्वर्ट करिए, ठीक है, तब उसको सॉल्व करिए। तो अच्छा इम्प्रॉपर को प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होगा, ये इस इन्फिनिटी वाला टर्म यही इसको इम्प्रॉपर बना रहा है ना, तो इसी को आप हटा दो। तो यहाँ मैंने पी किया, ये पी टेंस टू इन्फिनिटी कर दिया। अब अच्छा इसको छुपा के देखो, ये प्रॉपर है। इसको जैसे हम सॉल्व करते थे, ठीक है, है ना, डेफिनेट इंटीग्रल को वैसे ही मैंने सॉल्व कर दिया, केवल ये लिमिट वाला लिख के यहाँ तक मैंने वैसे ही सॉल्व किया, ठीक है। अब उसके बाद जब उसमें सॉल्व हो गया तब उसमें हमने लिमिट को अप्लाई करके उसका आंसर बता दिया। कितना सिंपल है। आइए एक क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, test the convergence of integral over zero to infinity four a upon में x square plus four a square d x, ठीक है। अच्छा आइए इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। क्या है question, zero to infinity four a upon में x square plus four a square d x, ठीक है। देखिए अच्छा इसके फॉर्म पे थोड़ा इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। तो हम क्योंकि इम्प्रॉपर है तो इसको प्रॉपर में कन्वर्ट करना होगा, ठीक है। तो इसको आप ये लिख सकते हो लिमिट, है ना, पी लिखूं, ठीक है, ये जीरो, ये पी और ये फोर ए अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस फोर। अच्छा इसको फोर ए स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं, है ना, हम इसको थोड़ा चेंज कर देते हैं फॉर्मेशन, टू ए का होल स्क्वायर डी एक्स, इस तरह करके लिख दे रहे हैं, ठीक है। अच्छा क्यों किए हैं वो भी बताएंगे हम, ठीक है ना, इतना हो गया। अब अच्छा फोर ए कांस्टेंट है तो इसको बाहर निकाल देते हैं, ठीक है, कोई फ़र्क तो पड़ेगा नहीं। तो ये क्या हो जाएगा, limit p tends to infinity, यहाँ पे ये फोर ए भी मैंने मान लीजिए लिख दिया, ठीक है, बाहर। देखिए अब ये क्या बचा, वन अपॉन में x square plus a square की फॉर्मेशन है, ये one by a tan inverse x by a की फॉर्मेशन होती है। तो जब हम इसको इंटीग्रल करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा one upon two a Tan inverse x by a, मतलब एक्स अपॉन में टू ए, और इसी पे हम ये लिमिट अप्लाई कर दें यहाँ पी और ये जीरो, ठीक है। कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। कोई प्रॉब्लम होगी भाई कमेंट बॉक्स से बता दीजिएगा, फिर से इसको समझा दूंगा, ठीक है। ये हो गया। अच्छा अब ये अप्लाई करिए, ठीक है। अच्छा देखिए ये ए से ए कैंसिल, ये टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो यहाँ टू आएगा, ठीक है। उसको भी एक स्टेप करके लिख देते हैं, two tan inverse x upon में टू ए, ठीक है। यहाँ पी हो गया, थोड़ा बड़ा हो जाए, ये जीरो हो गया, ठीक है। अब इसको इधर सॉल्व कर देते हैं। अब देखिए क्या होगा, अब इस p और इस जीरो को अप्लाई करें तो ये होगा limit p tends to infinity, तो ये two tan inverse p upon में two a minus tan inverse zero, zero आएगा ना, ठीक है। Sine zero by cos zero, zero हो गया, ठीक है। Sine zero zero cos zero one zero बना देगा, ठीक है। तो ये जीरो बना दिया। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, लिमिट को अप्लाई करेंगे टू टेन इनवर्स इन्फिनिटी, ठीक है। तो ये टू, अच्छा tan inverse infinity in tan tan में इन्फिनिटी पाई बाई टू है ना भाई। आ, इस तरह आप समझ लो कि sine pi by two upon में कॉस पाई बाई टू है ना, मतलब साइन नाइन्टी अपॉन में कॉस नाइन्टी है ना। साइन जीरो जीरो होता है, साइन नाइन्टी वन होता है, वन अपॉन में जीरो इन्फिनिटी बना देगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा पाई बाई टू, ठीक है। तो इसका आंसर आ गया पाई, मतलब फाइनाइट और फिक्स क्वांटिटी आ रही है। मतलब क्या है, मतलब ये गिवन इंटीग्रल कन्वर्जेंट है। आइए समझते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। क्या था, test the convergence of integral minus infinity zero e power x d x, ठीक है। यहाँ पे मैंने पहले ही सॉल्व कर दिया है, ठीक है, आपके समझने के लिए कि फटाफट आप समझ लो, ऐसे बार बार लिखना फिर बताना वीडियो थोड़ा लंबा हो जाता है, ठीक है। देखिए minus infinity zero e power x d x हो गया, ठीक है। अब इस माइनस इन्फिनिटी को हटाने के लिए यहाँ पे कोई नंबर लाएंगे और उस नंबर को इन्फिनिटी पे टेंड करा देंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने पी ले लिया, पी को इन्फिनिटी पे टेंड करा दिया, इस तरह इसको लिख सकते हैं। अच्छा अब यहाँ पे क्या होता है ना कि हम एग्जाम में क्या मिस्टेक करते हैं, कंफ्यूज क्या होते हैं कि यहाँ पे हम सोचने लगते हैं कि यार यहाँ पी रखें कि माइनस पी। तो ऑब्वियस यार कि अगर यहाँ जीरो दिया है और ये लोअर लिमिट है तो उससे तो छोटी ही होगी, है ना। तो ऑब्वियस है भाई जीरो से छोटा आपको निगेटिव नंबर लेना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आप माइनस लोगे, ठीक है, है ना। वैसे भी ये लोअर लिमिट या अपर लिमिट, तो यहाँ पे इसको इससे छोटा होना ही पड़ेगा, तो इतना थोड़ा बहुत दिमाग हम लगा सकते हैं, ठीक है। थोड़ी बहुत है ना कैलकुलेशन इस टाइप से हम कर सकते हैं।
ठीक, तो अब देखिए, अब इसको आप इंटीग्रल करो, ई पावर एक्स का इंटीग्रेशन ई पावर एक्स होता है, ठीक है। यहाँ पे हमने लिमिट जो थी अपर और लोअर वो लिख दिया, दोनों को अप्लाई कर दिया, ई पावर जीरो वन हो जाएगा, ये ई पावर माइनस पी आ जाएगा, ई पावर माइनस पी या इन्फिनिटी, ठीक है। अच्छा जी, किसी को अगर नहीं पता होगा तो यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ कि ई पावर इन्फिनिटी और ई पावर माइनस इन्फिनिटी थोड़ा कन्फ्यूजन होता है बच्चों को, ठीक है। तो अच्छा आप ये समझो कि ये ई क्या होता है, ई टू पॉइंट समथिंग होता है, ठीक है। अच्छा टू पॉइंट समथिंग है, उस पर इन्फिनिटी लगा रहे हैं, मतलब किसी नंबर के पावर इन्फिनिटी लगा रहे हैं, मतलब उसको खूब दूर ले जा रहे हैं, खूब दूर, है ना, कितना दूर, बहुत दूर, ठीक है, बहुत दूर, तो बहुत बड़ी क्वांटिटी आएगी, कितनी बड़ी, इतनी बड़ी कि हम उसको मेजर नहीं कर पाएंगे, तो ये भी इन्फिनिटी आएगा, ठीक है। और ऑब्वियस है, अगर इसको हम इस तरह लिख दें one upon e power infinity और ये वन अपॉन इन्फिनिटी और ये जीरो आ गया, ठीक है। तो इस तरह आप याद कर लो कि ई पावर इन्फिनिटी इन्फिनिटी होता है, e power minus infinity zero होता है। जिसको कन्फ्यूजन हो उसके लिए मैंने तो, थोड़ा सा सोचा एक्सप्लेन कर दूं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई पावर ये तो वन हो गया, ठीक है। अब ई पावर माइनस इन्फिनिटी तो ये जीरो आ गया, है ना, ठीक है, आप समझ सकते हो। तो वन माइनस जीरो वन हो गया, मतलब फिर से ये फाइनाइट और फिक्स क्वांटिटी आ रहा है, मतलब अगेन ये जो जो गिवन इंटीग्रल है ये हमारा कन्वर्जेंट है, ठीक है। अच्छा, मैंने यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आपके लिए दे दिए हैं, ये तीन क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, ठीक है। पूरा करवाने पे क्लास थोड़ा लंबा चला जाता है, ठीक है, तो इसीलिए मैंने इन तीनों को लिख दिया है और आप सॉल्व कर लेना, ठीक है, सॉल्व कर लेना। अगर नहीं आएगा तो मुझसे आप डिस्कस कर लेना। अच्छा एक चीज़ और, मैंने BSc 3rd year का व्हाट्सअप ग्रुप स्टार्ट किया है, तो इस ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको इस नंबर पे eight two double nine six four three eight three, please call मत करिएगा, ठीक है यार। नंबर देने का मतलब आप कॉल करने लगते हो, है ना, या हाय हेलो ये सब मत करिएगा, ठीक है। सिंपली आप कहिएगा सर मुझे व्हाट्सअप पे ऐड कर दीजिए, तो मैं उस ग्रुप में ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो उससे आप, हाँ, अगर एजुकेशन के अलावा और कोई डिस्कस हुई तो मैं रिमूव कर दूंगा, ब्लॉक कर दूंगा, ठीक है, नो डाउट उसमें कहीं कुछ होना नहीं है सुनवाई, ठीक है, नंबर से भी ब्लॉक मार दूंगा, ठीक है, इतना सिस्टम आ गया है, ठीक। सीरियसली अगर किसी को पढ़ाई करनी हो, ठीक है, क्वेश्चन में कंफ्यूजन होती है, कॉन्सेप्ट में कंफ्यूजन होती है, देन उसके लिए ये नंबर है, ठीक है। जिसको आ, मतलब पढ़ाई नहीं करनी हो, जिसको केवल बात बात, ठीक है, तो अगर वो काम करोगे आप तो उसके लिए सॉरी भाई, उसके लिए फिर आप निकाल दिए जाओगे इस ग्रुप से, ठीक है। फिर मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप मेरे videos देखो या ना देखो। सीरियस हो पढ़ाई को लेके, ठीक है, पढ़ाई करनी है रियल में, तब आपका स्वागत है, किसी भी टाइप की हेल्प हो जाएगी।
कहीं कुछ पैसे में होती है, कहीं कुछ बिना पैसे के, ठीक है, तो उसमें भी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा, ठीक है, पैसे वाली हेल्प में भी। हाँ, लेकिन अगर पढ़ना है तब, अगर नहीं पढ़ना है तो कहीं से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, डायरेक्ट ब्लॉक कर दिए जाओगे, कोई सुनवाई नहीं होगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। जय हिंद।